हेलो फ्रेंड, चलिए आज बनाते हैं एक कटोरी चावल के आटे से बहुत ही टेस्टी snacks. बहुत जल्दी बनके ये तैयार भी हो जाता है। कम से कम आपको 20 मिनट लगेंगे इसे बनाने में। यहाँ पे रख दिया है मैंने पानी, दो कटोरी पानी मैंने रखा है। उसमें अब डाल देंगे चिली फ्लेक्स, दो चम्मच तेल डाल देंगे, नमक एक चम्मच और हल्दी पाउडर आधा चम्मच डाल देंगे। हल्दी पाउडर आप चाहो तो नहीं भी डाल सकते हो। पानी को गर्म होने देना है हमें। फिर से उसमें डालेंगे एक कटोरी चावल का आटा। आँच हमें बिल्कुल धीमा कर देना है। अब बस हल्के से इसे ऐसे डुबो देंगे चावल के आटे को। अब इसे ढक देंगे, ज़्यादा हमें चलाना नहीं है इसे। एक मिनट के लिए हमें इसे ढक देना है। उसके बाद से ढक्कन हटा के फिर से इसे चला लेंगे। अच्छे से चला लीजिए। देखिए कैसे पानी सारा ये सोख लिया है ये। अच्छे से इसे चला लेना है। अब ये हो गया है, गैस कर देंगे बंद। अब ढककर रख देंगे। आलू मैंने उबाल लिया है, आलू को कद्दूकस कर लेंगे। बिल्कुल बारीक होना चाहिए, या आप लोग चाहो तो मैसर से मैश कर सकते हो। देखिए आलू मैंने पूरा कद्दूकस कर लिया है। कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच तेल, इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, आधा कटा हुआ मैंने प्याज डाल दिया है। अब भून लेना है इसे, गोल्डन ब्राउन होने देना है प्याज को। उसके बाद से इसमें मैंने चार कली लहसुन का कद्दूकस कर के ही डाल दिया है। आधा चम्मच अब इसमें हम लोग डाल देंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे। ज़्यादा मसाला हमें नहीं इसमें डालना है और ना ज़्यादा तेल डालना है। अब इसमें आलू डाल के अच्छे से भून लेना है हमें। स्वादानुसार नमक डाल दीजिए इसमें, चला लेंगे अच्छे से। धीमी आंच पे इसे हमें भुनना है। उसके बाद हरा कटा धनिया डाल देंगे। मसाला बनके हमारा तैयार हो गया है। एक बर्तन में निकाल लेंगे चावल का आटा जो हमने बनाया है वो उसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब तेल और अच्छे से हाथों से इसे मसल लेना है। बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है। आप लोग गर्म पानी में जो हम लोग इसे पकाते हैं ना, वह उस उस तरह आप लोग बनाइएगा। ये बहुत सॉफ्ट आटा बनके तैयार हो जाता है। लोई लेंगे एक, आटा लगाएंगे सूखा आटा और रोटी के आकार में इसे बेल लेंगे। बेलने में भी बहुत आसानी से ये हम लोग बेल सकते हैं। देखिए टूटेगा भी नहीं ये।
आप लोग रोटी बनाना चाहते हो चावल के आटे का या कुछ भी, ऐसे ही गर्म पानी में आप लोग करके बनाइए। देखिए आपका आटा थोड़ा भी कहीं से भी फटेगा नहीं रोटी। देखिए उतना मोटा होना चाहिए। अब आलू का मसाला हमने जो बनाया है वो रख देंगे, हाथों से फैला लेंगे इसे, चारों ओर फैला लेना है। अब इसे रोल कर लेंगे। देखिए रोल हो गया है। अब चाकू से इसे हम लोग कट कर लेंगे। ये आप लोग हटा लीजिए इसको। देखिए ऐसे कट कर लेना है। देखिए कितना बढ़िया ये हो गया है तैयार हमारा। एक बार आप लोग बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हो जाता है। समय भी कम लगता है। ऐसे ही मैंने सभी का बना लिया है। कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच के करीब तेल। इसे अब हम लोग सेलो फ्राई करेंगे। आप लोग फ्राई भी कर सकते हो। मैंने दोनों तरीके से बनाया है, आगे वीडियो में मैं आपको दिखाती हूँ। अब इसे क्या करेंगे, रोल को जो हमने काटा है वो कढ़ाई में डाल देंगे। अब इसे पलट लेंगे। मीडियम आंच पे इसे हमें बनाना है। कच्चा रहने का तो डर नहीं रहता है इसमें, क्योंकि हमने चावल के आटे को भी पका लिया था। देखिए ये बन करके रेडी हो गया। अब इसे निकाल लेंगे। बहुत ही कम तेल लगता है। उसी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा और तेल डाल दिया है। अब इसे फ्राई कर लेंगे। इसमें भी बहुत कम तेल लगता है फ्राई करने में भी। आपको जैसे बनाना हो आप लोग बना सकते हो, फ्राई करके भी, सेलो फ्राई करके भी। पलट लेंगे इसे भी अच्छे से। ये भी बनके तैयार हो गया है। अब इसे भी निकाल लेंगे। अगर ये recipe आपको अच्छी लगी हो तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। मेरे चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। देखिए एक कटोरी चावल के आटे से बनके क्रिस्पी snacks आपका रेडी हो गया है। मज़े से खाइए, खिलाइए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.